नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का हमारे चैनल Hospital Naukri पर। तो दोस्तों अभी तक हम बात कर रहे थे एग्जाम प्रिपरेशन के बारे में। ऑल तो दोस्तों अब जो एग्जाम है सेट का वो हो चुका है। तो दोस्तों ऐसे में अब हम बात करने वाले हैं जनरल टॉपिक के ऊपर, यानी ऐसे कुछ टॉपिक दोस्तों जो कि आपको Nursing Entrance Exam में देखने को मिलते हैं, या फिर दोस्तों आप ऑलरेडी नर्सिंग में एडमिशन ले चुके हैं तो दोस्तों हो सकता है आप ये टॉपिक्स को पढ़ रहे हो। तो दोस्तों अब हम बात करने वाले हैं introduction to Nursing Administration and Management के बारे में। तो पूरा एक सीरीज दोस्तों हमारा रहने वाला है इस टॉपिक के ऊपर, जिसमें हम इस पूरे टॉपिक को कवर करेंगे, जिसमें Nursing Administration और Management शामिल है। उसके अलावा दोस्तों हमारा एक पूरा फैकल्टी मेंबर्स का टीम है दोस्तों, जो कि आपके लिए अदर टॉपिक्स भी लेकर आएंगे। तो दोस्तों ऐसे ही नर्सिंग के टॉपिक्स को आप सीखना चाहते हैं जो कि ऑलरेडी आप स्टडी कर रहे हैं या कर चुके हैं या मे बी आगे फ्यूचर में करने वाले हैं, तो आपको दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना चाहिए, क्योंकि दोस्तों नर्सिंग से रिलेटेड सारे टॉपिक आपको मिल जाते हैं सिर्फ और सिर्फ हमारे चैनल Hospital Naukri पर। Then do subscribe to the channel. तो दोस्तों बात करते हैं आज के वीडियो के बारे में, आज हम क्या बात करने वाले हैं। तो दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं Nursing Administration के बारे में, जिसमें दोस्तों ऑलरेडी आप जैसे कि जानते हो, मे बी ना जानते हो, तो दोस्तों Nursing Administration में आपको देखने को मिलते हैं organising, administration, management, leadership, material management, inventory control, staff development, quality management, nursing audit और नॉर्म्स ऑफ स्टाफिंग। तो दोस्तों जैसे कि आप जानते होंगे कि bsc nursing में एक पार्ट रहता है Nursing Administration and Management का दोस्तों, जो कि उनको लर्न करना होता है, जिसका एग्जाम भी देना होता है, जो कि दोस्तों आपको फिर बाद में कई सारे एंट्रेंस एग्जाम में भी देखने को मिलता है, जो नर्सिंग के एंट्रेंस एग्जाम होते हैं। तो दोस्तों ऐसे में अगर आप इन टॉपिक्स को अच्छे से लर्न करते हैं, प्रिपेयर करते हैं, तो कहीं ना कहीं दोस्तों जो आपका टाइम आगे लगने वाला होता है Nursing Entrance Exam में, या फिर अगर आप कॉलेज या यूनिवर्सिटी लेवल पर भी एग्जाम को दे रहे हो, तो काफ़ी दोस्तों जो आपका टाइम होता है, जो एफर्ट होते हैं एक पर्टिकुलर सब्जेक्ट में लगाने के लिए दोस्तों, वो कहीं ना कहीं बच जाते हैं, वो सेव हो जाते हैं। तो दोस्तों अभी से अगर आप इन्हें बहुत ही सिंप्लीफाइड लैंग्वेज में समझ लेते हैं तो दोस्तों ईजिली आप इन्हें अटेम्प्ट कर पाते हैं आपके आने वाले एग्जाम में। तो दोस्तों आज हम क्या लर्न करने वाले हैं, तो दोस्तों जैसा कि हमने बात किया, यहाँ पर आपको नौ से दस टॉपिक देखने को मिलते हैं Nursing Administration and Management में। तो दोस्तों आज का हमारा टॉपिक रहने वाला है ऑर्गेनाइजेशन, यानी कि दोस्तों जो पहला टॉपिक है उसके बारे में आज हम बात करेंगे कि ऑर्गेनाइजिंग क्या होता है Nursing Administration में और मैनेजमेंट में। तो दोस्तों अगर आप भी समझना चाहते हैं ऑर्गेनाइजिंग को दोस्तों कि क्या होता है एक Nursing Administration में, मैनेजमेंट में, या इसमें क्या-क्या आपको you know inputs देखने को मिलते हैं, क्या एक रोल होता है ऑर्गेनाइजिंग का जब आप Nursing Administration और मैनेजमेंट की बात करते हैं, तो वीडियो में दोस्तों लास्ट तक जुड़े रहिएगा हमारे साथ, जिससे कि दोस्तों आप ईजिली सिंप्लीफाइड वे में आप ऑर्गेनाइजिंग को समझ पाएँ और ईजिली दोस्तों इससे रिलेटेड जो Question आपको देखने को मिले उन्हें आप अटेम्प्ट भी कर पाएँ।
तो देर ना करते हुए दोस्तों शुरू करते हैं वीडियो पर, बात करते हैं ऑर्गेनाइजिंग के बारे में। तो दोस्तों सबसे पहले ऑब्जेक्टिव क्या है दोस्तों इस लेसन का? तो दोस्तों इस लेसन के एंड में आप क्या-क्या चीज़ें समझ पाएंगे, क्या-क्या चीज़ें आपकी क्लियर हो जाएंगी। तो दोस्तों ऑर्गेनाइजेशन क्या होता है आप ये समझ जाएंगे, क्या-क्या एलिमेंट होते हैं ऑर्गेनाइजेशन के दोस्तों आपका क्लियर हो जाएगा, इंपॉर्टेंस क्या होता है एक ऑर्गेनाइजेशन का ये आप समझ जाएंगे, कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होते हैं ऑर्गेनाइजेशन चार्ट के, ठीक है, पैटर्न क्या होता है ऑर्गेनाइजेशन का, जॉब डिस्क्रिप्शन क्या होता है, उसका पर्पस क्या होता है और दोस्तों उसका यूज़ क्या होता है जॉब डिस्क्रिप्शन का। तो दोस्तों ये भी आप समझ पाएंगे by the end of the video. तो इसलिए दोस्तों ये इंपॉर्टेंट है कि आप वीडियो में लास्ट तक जुड़े रहें। तो दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं ऑर्गेनाइजिंग के बारे में। ऑर्गेनाइजिंग क्या होता है दोस्तों? ऑर्गेनाइजिंग फेज में क्या होता है, रिलेशनशिप जो है वो डिफाइन किए जाते हैं, यानी कि किसका किससे क्या रिलेशन है, कौन किसको you know, किससे कम्युनिकेट करेगा, किसको ऑर्डर देगा, कौन किससे ऑर्डर को लेगा। उसके अलावा प्रोसीजर होते हैं उनको आउटलाइन किया जाता है, क्या किस प्रोसीजर से काम किया जाना है, किस प्रोसीजर को कहाँ पर अप्लाई किया जाएगा, प्रोसीजर अप्लाई करने का तरीका क्या होगा, ठीक है। उसके अलावा इक्विपमेंट रेडी है उसको प्रिपेयर किया जाता है और टास्क को असाइन किया जाता है, यानी कौन सी जॉब किसको करनी है, किसका क्या रोल रहने वाला है ऑर्गेनाइजेशन में, वो रोल आप कैसे करोगे, ये सारी चीज़ें दोस्तों आपको ऑर्गेनाइजिंग में देखने को मिलती हैं। उसके अलावा दोस्तों ऑर्गेनाइजिंग क्या करता है, एक कहीं ना कहीं एक फॉर्मल स्ट्रक्चर होता है दोस्तों जो कि प्रोवाइड करता है बेस्ट पॉसिबल कोऑर्डिनेशन, यानी कि आप औरों के साथ मिलके कितना अच्छा काम कर सकते हैं। Because जब हम बात करते हैं ऑर्गेनाइजेशन की, हम बात करते हैं ग्रुप ऑफ पीपल की, यानी बहुत सारे लोग मिलके दोस्तों जब एक साथ काम करते हैं टू अचीव स्पेसिफिक गोल, तो वहाँ पर दोस्तों ऑर्गेनाइजेशन एक वर्ड आ जाता है। तो जैसे कि दोस्तों आप देख भी सकते हैं लास्ट सेंटेंस की अगर हम बात करें तो use of resources to accomplish unit objective, ठीक है। तो जब आप रिसोर्सेज का यूज करके दोस्तों एक यूनिट के तौर पर ऑब्जेक्टिव को अकम्प्लिश करने की कोशिश करते हैं, that is organising, ठीक है। तो ऑर्गेनाइजिंग क्या हो गया सिंपल टर्म्स में दोस्तों, ऑर्गेनाइजिंग मीन्स जब आप साथ में आकर एक ग्रुप के तौर पर मिलकर काम करते हैं ऑन वेरियस लेवल और दोस्तों आप एक पर्टिकुलर गोल को अचीव करने की कोशिश करते हैं, that is organising. तो I hope दोस्तों ऑर्गेनाइजिंग आपको समझ में आ गया होगा कि ऑर्गेनाइजिंग क्या होता है। आगे बात करते हैं दोस्तों एलिमेंट क्या-क्या होते हैं ऑर्गेनाइजिंग के, यानी कि इसमें दोस्तों क्या-क्या एलिमेंट आपको देखने को मिलते हैं, क्या-क्या इसके पार्ट होते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों एलिमेंट के तौर पर आपको देखने को मिलता है ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर, ठीक है, क्या स्ट्रक्चर होता है ऑर्गेनाइजेशन का, डेवलपिंग जॉब डिस्क्रिप्शन कैसे बनाया जाता है जॉब डिस्क्रिप्शन को, स्टाफिंग कैसे की जाती है और फिर बाद में दोस्तों स्केड्यूलिंग कैसे की जाती है। तो यहाँ पर दोस्तों एलिमेंट के तौर पर आपको ये चार चीज़ें देखने को मिलती हैं। तो इनको दोस्तों हम बाद में समझेंगे भी वन बाय वन कि दोस्तों इनका क्या रोल होता है, किस तरह से आपको इन्हें समझना होता है, किस तरह से फिर आपको इन्हें प्रैक्टिस करना होता है या इम्प्लीमेंट करना होता है।
अब दोस्तों समझते हैं ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर के बारे में। ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर क्या होता है दोस्तों, एक तरीका होता है जहां पर एक ग्रुप को बनाया जाता है, एक लाइन ऑफ कम्युनिकेशन डेवलप किया जाता है। उसके अलावा दोस्तों किस तरह से डिसीजन मेकिंग और जो अथॉरिटी है दोस्तों वो चैनल कैसे की जाएगी, यानी कि कोई भी डिसीजन लिया जाएगा तो वो किस पैटर्न पर लिया जाएगा, डिसीजन लेगा कौन, डिसीजन लेने के लिए दोस्तों वो किससे एडवाइस लेगा, या डिसीजन लेने का क्या प्रॉपर मेथड रहने वाला है, कम्युनिकेशन क्या रहेगा, कम्युनिकेशन लाइन यानी कि आ, किस लेवल से किस लेवल की ओर आपको कम्युनिकेट करना है, आपको डाउनवर्ड कम्युनिकेट करना है या आपको अपवर्ड कम्युनिकेट करना है। फॉर एग्जांपल एक मैनेजर है, उसको अगर एक डिसीजन लेना है तो दोस्तों उसे कम्युनिकेट कहाँ करना होगा, अपने से नीचे कम्युनि-, कम्युनिकेट करना होगा या अपने से ऊपर जो डेजिग्नेटेड हैं वहाँ पर कम्युनिकेट करना होगा। तो एक लाइन ऑफ कम्युनिकेशन का एक, अ, you know formation किया जाता है, फॉर्म किया जाता है। उसके अलावा दोस्तों अथॉरिटी को चैनलाइज किया जाता है। Authority, authority in the sense दोस्तों कि, अ, जो सुपरवाइज करेगा वो कौन करेगा, डायरेक्ट कौन करेगा, ठीक है। तो डायरेक्शन के भी डिफरेंट लेवल होते हैं, डिफरेंट लेवल पर दोस्तों डायरेक्ट करने के लिए और यहाँ पर असिस्ट करने के लिए या मैनेज करने के लिए लोग होते हैं जिनका दोस्तों एक पर्टिकुलर you know एक, एक रोल होता है ऑर्गेनाइजेशन में। तो वो किस तरह से कौन डिसाइड करेगा, तो दोस्तों इसी को हम बोलते हैं ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर, जहां पर दोस्तों हम, अ, अपर लेवल से लेके लोअर लेवल तक हम नीचे की ओर चलते हैं और वहां पे फिर हम बात करते हैं कि किसके पास क्या अथॉरिटी रहेगी और किसका क्या रोल रहेगा, साथ ही साथ दोस्तों डिसीजन मेकिंग में किसका कितना कॉन्ट्रीब्यूशन रहेगा, ये सारी इन्फॉर्मेशन दोस्तों आप समझ पाते हैं ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर से। इसके अलावा दोस्तों ये फॉर्मल रिलेशनशिप को भी आपको समझने में हेल्प करता है कि डिफरेंट पोजीशन में किसका क्या दोस्तों, अ, एक रोल रहेगा ऑर्गेनाइजेशन में, तो ये भी आप समझ पाते हैं, अ, ऑर्गेनाइजेशनल चार्ट के थ्रू। आगे दोस्तों बात करते हैं क्या इंपॉर्टेंस होता है ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर का, यानी इसकी ज़रूरत क्यों होती है, इसका रिक्वायरमेंट क्या होता है। तो सबसे पहले दोस्तों इसके थ्रू, अ, मेंबर्स को पता चल पाता है कि उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ क्या है, उन्हें काम क्या करना है। इसके अलावा दोस्तों ये फ्री कर देता है मैनेजर को और साथ ही साथ दोस्तों जो इंडिविजुअल वर्कर्स होते हैं कि वो आप सिर्फ कॉन्सेंट्रेट करिए आपका जो भी रोल और रिस्पॉन्सिबिलिटी, और आप और चीज़ों के बारे में ज़्यादा मत सोचिए। तो ये कहीं ना कहीं एक बहुत बड़ा बेनिफिट होता है ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर चार्ट का। उसके अलावा दोस्तों कोऑर्डिनेट करने का ये काम करता है ऑर्गेनाइजेशन में जो भी एक्टिविटीज़ होती हैं, जिससे कि दोस्तों मिनिमल डुप्लीकेशन हो या फिर कॉन्फ्लिक्ट हो। अब मिनिमल डुप्लीकेशन ऑफ एफर्ट की अगर हम बात करें तो यहाँ पर एक काम ऐसा ना हो कि आप दो दो तीन तीन बार कर दें और आपको पता ही नहीं चल रहा है कि आप उसी काम को रिपीट कर रहे हैं। तो क्योंकि यहाँ पर एक ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर होता है, आपके पास एक चार्ट होता है, आपको पता होता है आपको क्या करना है, कितने टाइम फ्रेम में कंप्लीट करना है और आपको कितना कंप्लीट करना है। सो एवरीथिंग is there, आपके पास सारी इंफॉर्मेशन यहाँ पर रहती है। साथ ही साथ कॉन्फ्लिक्ट होने के चांसेस भी यहाँ पर बहुत कम हो जाते हैं। कम क्यों हो जाते हैं? Because आपको ऑलरेडी पता होता है कि आपको क्या वर्क एसोसिएट आपसे किया गया है, आपको क्या डेलीगेटेड किया गया है और आपको कितने टाइम पीरियड में उसको कंप्लीट करना है। तो कॉन्फ्लिक्ट होने के चांसेस यहाँ पर बहुत ज़्यादा कम हो जाते हैं। तो ये भी एक बेनिफिट आपको देखने को मिलता है ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर का। उसके अलावा दोस्तों ओवरलैपिंग को ये रोकता है, यानी कि दोस्तों जो ओवरलैपिंग होता है काम का, ऐसा ना हो कि काम दोबारा हो गया या काम को आपने फिर से कर दिया उस चीज़ को जिसकी रिक्वायरमेंट नहीं थी। तो ये कहीं ना कहीं आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी की ओर भी इंडिकेट करता है कि आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी ये है और आपको इस टास्क को कंप्लीट करना ही करना है because you are there to complete और to perform that particular task. इसके अलावा दोस्तों किसको और कहाँ पर किस चीज़ के लिए कौन रिस्पॉन्सिबल है, ये भी चीज़ें दोस्तों आपको ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर से देखने को मिलती हैं। तो इसके बारे में भी दोस्तों आपको आइडिया हो जाता है। आगे बात करते हैं दोस्तों ऑर्गेनाइजेशनल रिलेशनशिप रिलेशनशिप के बारे में। तो दोस्तों दो तरह के ऑर्गेनाइजेशनल रिलेशनशिप आपको देखने को मिलते हैं, one is formal and the other one is informal. अब इन दोनों में डिफरेंस क्या होते हैं तो वन बाय वन दोस्तों दोनों को हम समझते हैं, जिससे कि आप भी समझ पाएं कि दोनों में क्या डिफरेंस आपको देखने को मिलता है। तो दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं फॉर्मल रिलेशनशिप के बारे में। तो फॉर्मल रिलेशनशिप क्या होता है दोस्तों, फॉर्मल स्ट्रक्चर जहां पर दोस्तों डिपार्टमेंटलाइजेशन किया जाता है, काम का डिवीजन किया जाता है कि किसको कितना काम देना है। एक फ्रेमवर्क दोस्तों ये आपको प्रोवाइड करता है मैनेजरियल अथॉरिटी को डिफाइन करने के लिए कि किसका क्या अथॉरिटी है, किसका क्या रोल है, किसकी क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी है और कौन किस चीज़ के लिए अकाउंटेबल है। तो यहाँ पर डिपार्टमेंटलाइजेशन से दोस्तों मतलब है यहाँ पर चीज़ों को सेट किया जाता है, फिक्स किया जाता है, या आप बोल सकते हैं प्री प्लान चीज़ें होती हैं, चीज़ों को प्लान करा जाता है, उसके बाद उन्हें फिर एसोसिएट किया जाता है, डिवाइड किया जाता है जो भी वर्कर्स होते हैं। आगे बात करें अगर इनफॉर्मल रिलेशनशिप के बारे में, तो इनफॉर्मल स्ट्रक्चर दोस्तों क्या होता है, जनरली एक सोशल स्ट्रक्चर होता है जो कि ब्लर्ड होता है, शिफ्टिंग लाइंस यहाँ पर होती हैं अथॉरिटी की, और अकाउंटेबिलिटी भी दोस्तों आपको यहाँ पर शिफ्टिंग ही देखने को मिलती है। अब शिफ्टिंग से क्या मतलब है, शिफ्टिंग अथॉरिटी और अकाउंटेबिलिटी से दोस्तों यहाँ पर कोई भी एक क्लियर पैटर्न नहीं होता है कि किस किस पैटर्न पर किसको क्या अथॉरिटी दी गई है, या एक चैनल नहीं होता है अथॉरिटी का, जैसे चैनल आपको देखने को मिलता है। नीचे वाइट में दोस्तों आप देख सकते हैं एक डिफरेंस यहाँ पर आ, मैंने आपके लिए पोस्ट किया है कि क्या डिफरेंस होता है फॉर्मल और इनफॉर्मल में इन सिंपलेस्ट वे। तो दोस्तों अगर हम बात करें फॉर्मल ऑर्गेनाइजेशन की, तो दोस्तों ये डेलिबरेटली टॉप मैनेजमेंट इसको बनाते हैं क्योंकि टॉप मैनेजमेंट टॉप मैनेजमेंट को पता होता है कि हमें एक ज़रूरत है फॉर्मल ऑर्गेनाइजेशन की। वही बात करें इनफॉर्मल ऑर्गेनाइजेशन की दोस्तों, तो वो जो है अपने आप फॉर्म हो जाती है जो भी मेंबर्स होते हैं वहाँ काम करने वाले, ठीक है। वो ऐसा कोई पर्पजली नहीं फॉर्म होती है। जैसे आप मान लीजिए गेट टुगेदर एक हुआ, आप भी चाय पर मिले, वो भी चाय पर मिले, और आप में बातों बातों में डिसाइड हुआ कि हम लोग अब साथ में काम करेंगे, तो ऑटोमेटिकली दोस्तों एक स्पॉन्टेनियसली यहाँ पर एक इनफॉर्मल ऑर्गेनाइजेशन फॉर्म हो जाती है। फॉर्मल ऑर्गेनाइजेशन का दोस्तों काम होता है फुलफिलिंग ऑर्गेनाइजेशन ऑब्जेक्टिव, ठीक है, जो भी ऑर्गेनाइजेशन के ऑब्जेक्टिव होते हैं उसको पूरा करने का काम होता है यहाँ पर।
जो फॉर्मल ऑर्गेनाइजेशन होता है, ठीक है। इसके ऑपोजिट दोस्तों इनफॉर्मल ऑर्गेनाइजेशन जो होता है उसका काम होता है सेटिस्फाई सोशल और साइकोलॉजिकल नीड, यानी कि साइकोलॉजिकल नीड्स क्या है, मैं क्या चाहता हूँ, ठीक है, या मेरा कलीग जो है मेरे साथ में काम कर रहा है वो क्या चाहता है, उसकी पर्सनल रिक्वायरमेंट क्या है। You know जब आप बात करें जॉब के टाइम पर कि लाइक मुझे इतना कंफर्ट चाहिए, मैं इतने बजे आना चाहता हूँ, इतने बजे निकलना चाहता हूँ, सो that is ये क्या है दोस्तों, ये कहीं ना कहीं आपका एक सोशल नीड है या एक साइकोलॉजिकल नीड है जिसको आप पूरा करना चाहते हैं एक ऑर्गेनाइजेशन के अंदर। तो यहाँ पर दोस्तों आपको ये इंफॉर्मेशनल सॉरी इनफॉर्मल रिलेशनशिप देखने को मिलता है। तो I hope दोस्तों अब आपको क्लियर हो गया होगा फॉर्मल और इनफॉर्मल रिलेशनशिप में क्या डिफरेंस आपको देखने को मिलता है। आगे दोस्तों बात करते हैं, अब बात करते हैं ऑर्गेनाइजेशनल चार्ट के बारे में। तो ऑर्गेनाइजेशनल चार्ट क्या होता है दोस्तों? ऑर्गेनाइजेशनल चार्ट जो होता है एक लाइन होता है जो कि दोस्तों ये दिखाता है कि कैसे दोस्तों जो पार्ट हैं अलग-अलग ऑर्गेनाइजेशन के वो कैसे जुड़े हुए हैं एक दूसरे से, ठीक है। तो ऑर्गेनाइजेशनल चार्ट सबसे पहले क्या एस्टेब्लिश करता है दोस्तों, तो फॉर्मल लाइन ऑफ अथॉरिटी ये एस्टेब्लिश करता है कि अथॉरिटी का दोस्तों जो लेवल रहने वाला है वो क्या रहने वाला है, ऑफिशियल पावर टू एक्ट भी बोल सकते हैं इसको। उसके अलावा दोस्तों किसकी क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी रहने वाली है, ठीक है, कौन किस काम को करेगा और अकाउंटेबिलिटी किसकी क्या रहने वाली है। तो ऑर्गेनाइजेशनल चार्ट का दोस्तों सबसे बड़ा जो हेल्प होता है या जो इस्टेब्लिश करने में आपको हेल्प करता है वो ये तीन चीज़ों को इस्टेब्लिश करने में हेल्प करता है। सबसे पहले फॉर्मल लाइन ऑफ अथॉरिटी, किसके पास क्या अथॉरिटी रहेगी, कौन किस डेजिग्नेशन पर रहेगा, किसका क्या you know responsibility रहेंगी और कौन कौन किस चीज़ के लिए अकाउंटेबल होगा। अगर कोई चीज़ अच्छी होती है तो उसके लिए कौन अकाउंटेबल है और कुछ मिसहैप होता है तो उसके लिए कौन अकाउंटेबल है। तो ये दोस्तों पूरा आपको देखने को मिलता है ऑर्गेनाइजेशनल चार्ट में, जहाँ पर सभी के बारे में आपको इन्फॉर्मेशन मिलता है जो भी काम कर रहे होते हैं एक ऑर्गेनाइजेशन के अंदर। इसी तरह दोस्तों अब यहाँ पर डिफाइन किया है अथॉरिटी क्या होता है। अथॉरिटी दोस्तों एक डिफाइंड बोल सकते हैं आप, एक ऑफिशियल पावर होता है एक्ट करने का, यानी कि ऑफिशियली आपको पावर मिला होता है कि आप एक्शन ले सकते हैं जब भी आपको रिक्वायरमेंट होता है। इसके अलावा दोस्तों एक ऐसा पावर होता है जो कि ऑर्गेनाइजेशन आपको देती है जिससे कि दोस्तों आप काम को करा सकें औरों से, ठीक है। अब एक मैनेजर के पास दोस्तों अथॉरिटी होती है किसी को हायर करने की, किसी को फायर करने की, या फिर दोस्तों आ, किसी को डिसिप्लिन देने की, या आपको किसी को you know किसी को एजुकेट करने की कि आपको किस तरह से काम करना है। वहीं रिस्पॉन्सिबिलिटी की दोस्तों अगर हम बात करें, रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या होता है, एक ड्यूटी होती है, असाइनमेंट होता है जो कि आपको दिया गया होता है, आपको फुलफिल करना होता है। फॉर एग्जाम्पल दोस्तों आप देख सकते हैं रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या होता है, कॉमन होता है कई चार्ज नर्सेज के लिए, जिससे कि दोस्तों वो स्टैब्लिश कर पाएँ यूनिट के डेली पेशेंट केयर असाइनमेंट को। तो ये दोस्तों एक तरीके का रिस्पॉन्सिबिलिटी आपको देखने को मिल गया एग्जाम्पल के तौर पर। ऐसी दोस्तों अब बात करते हैं आगे अकाउंटेबिलिटी क्या होता है दोस्तों? तो अकाउंटेबिलिटी क्या होता है, एक मीन्स होता है, एक तरीका होता है जहाँ पर जो लोग होते हैं दोस्तों वो एग्री कर जाते हैं morally responsible for the consequences of their action. यानी कि दोस्तों वो कहीं ना कहीं एग्री करते हैं कि अगर कोई गलती होता है तो उसके लिए मैं ही रिस्पॉन्सिबल होऊँगा अगर मैं किसी भी तरीके की गलती यहाँ पर करता हूँ, वो उससे भागते नहीं है। तो दोस्तों अगर एक नर्स है दोस्तों जो रिपोर्ट करती है मेडिकेशन एरर के बारे में, जो कि दोस्तों कहीं ना कहीं तो फिर वो अकाउंटेबल हो जाती है जो भी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं दोस्तों उस पोजीशन में जो you know एक नर्स को करनी चाहिए थी। तो अगर एक नर्स you know एक रिपोर्ट करती है मेडिकेशन एरर के लिए तो somewhere she is also responsible for that because she is in that position, क्योंकि वो ऑलरेडी उस पोजीशन में है, तो somewhere she is also responsible for that. So इस तरह से दोस्तों यहाँ पर आपको अकाउंटेबिलिटी देखने को मिलता है। अब बात करते हैं दोस्तों क्या मेजर कैरेक्टरिस्टिक होते हैं एक ऑर्गेनाइजेशनल चार्ट पे, यानी कि दोस्तों क्या कैरेक्टरिस्टिक आपको मेजर क्या वो चीज़ें देखने को मिलती हैं जो कि एक ऑर्गेनाइजेशनल चार्ट में होती हैं। तो एक ऑर्गेनाइजेशनल चार्ट में आपको क्या क्या देखने को मिलता है, इसमें देखने को मिलता है डिवीजन ऑफ वर्क, ठीक है, काम का बंटवारा, चेन ऑफ कमांड, ठीक है, type of work, span of control, किसके पास किसका कंट्रोल रहेगा, कौन किसे कंट्रोल करेगा, यूनिटी ऑफ कमांड आपको देखने को मिलता है, और मैनेजमेंट के जो डिफरेंट लेवल्स होते हैं वो आपको देखने को मिलते हैं ऑर्गेनाइजेशनल चार्ट के अंदर, ठीक है। तो इसको आप तो इसको आप नोट डाउन भी कर सकते हैं, ये क्वेश्चन भी दोस्तों आपको देखने को मिल सकता है कि क्या-क्या कैरेक्टरिस्टिक होते हैं ऑर्गेनाइजेशनल चार्ट के, ठीक है। डिवीजन ऑफ वर्क होता है, चेन ऑफ कमांड होता है, टाइप ऑफ वर्क होता है, स्पैन ऑफ कंट्रोल होता है, यूनिटी ऑफ कमांड और लेवल्स ऑफ मैनेजमेंट। तो दोस्तों ये आपको ऑर्गेनाइजेशनल चार्ट में कैरेक्टरिस्टिक देखने को मिल जाते हैं मेजरली। अब इनको वन बाय वन समझते हैं दोस्तों। सबसे पहले समझते हैं चेन ऑफ कमांड को। तो चेन ऑफ कमांड क्या होता है दोस्तों, एक फॉर्मल लाइन ऑफ अथॉरिटी होता है, आप बोलें कम्युनिकेशन होता है ऑर्गेनाइजेशन में स्ट्रक्चर के बीच में, यानी कि कौन किसे कम्युनिकेट करेगा, कौन किसको you know किससे ऑर्डर लेगा, कौन किससे परमिशन लेगा, कौन किसे ऑर्डर देगा। तो चेन ऑफ कमांड का मतलब होता है कौन किसे कम्युनिकेट करेगा, वो हो गया आपका चेन ऑफ कमांड। उसके अलावा डेमोन्स्ट्रेट करता है दोस्तों कि कौन फॉर्मली किसे रिपोर्ट करेगा, तो वही चीज़ हो गया दोस्तों जो हम ऑलरेडी बात कर चुके हैं। तो वर्टिकल लाइन दोस्तों यहाँ पर आपको देखने को मिलती है चेन ऑफ कमांड में, जो इस चीज़ को रिप्रेजेंट करती है कि चेन ऑफ कमांड क्या है। तो जो भी वर्टिकल लाइन्स होते हैं दोस्तों वो चेन ऑफ कमांड की ओर यहाँ पर इशारा करते हैं या शो करते हैं उस चीज़ को। इसके बाद दोस्तों बात करते हैं यूनिटी ऑफ कमांड की। यूनिटी ऑफ कमांड क्या होता है, तो कॉन्सेप्ट जो होता है दोस्तों यूनिटी ऑफ कमांड का, वो हर इंसान के लिए वहाँ पर क्या होता है, एक, एक मैनेजर होता है दोस्तों या फिर एक बॉस होता है। यानी कि अगर आप किसी भी लेवल पर काम कर रहे हो, चाहे आप मान लीजिए डी में डी ग्रुप में बात कर रहे हैं, बात काम कर रहे हो, जहाँ पर दोस्तों जो लेबर होते हैं वो काम कर रहे होते हैं, तो उनके ऊपर भी दोस्तों वहाँ पर सुपीरियर्स होते हैं, you know जो कि उन्हें डायरेक्ट कर रहे होते हैं, उन्हें कंट्रोल कर रहे होते हैं। ऐसे दोस्तों जो वहाँ पर मैनेजर होते हैं उनके ऊपर भी मैनेजर्स होते हैं जो उन्हें कंट्रोल कर रहे होते हैं। तो इस तरह से हर लेवल पर दोस्तों आपको एक बॉस देखने को मिलते हैं या एक मैनेजर देखने को मिलते हैं जो कि आपको डायरेक्ट कर रहे होते हैं, सुपरवाइज कर रहे होते हैं। तो इसी को हम बोलते हैं दोस्तों यूनिटी ऑफ कमांड, कि आपको दोस्तों कौन वहाँ पर कंट्रोल कर रहा है, कौन आपको वहाँ पर डायरेक्ट कर रहा है। तो that is unity of command. ऐसी दोस्तों बात करते हैं स्पैन ऑफ कंट्रोल के बारे में। ये क्या होता है? स्पैन ऑफ कंट्रोल दोस्तों होता है कि कितने इंडिविजुअल जो हैं वो एक you know responsible हैं किसी भी चीज़ को मैनेज करने के लिए। तो अगर मान लीजिए आपके पास काम है तो आप कितनी चीज़ों को कर रहे हैं या कितनी चीज़ों के लिए दोस्तों आप रिस्पॉन्सिबल हैं, तो ये हो जाता है स्पैन ऑफ कंट्रोल। अब वाइडर वाइडर स्पैन ऑफ कंट्रोल की दोस्तों अगर हम बात करें तो ये इशारा करता है कि जहाँ पर कई सारे लोग जो हैं दोस्तों रिपोर्ट कर रहे होते हैं एक मैनेजर को। जैसे मान लीजिए सौ लोग हैं, वो अलग अलग लेवल पर काम कर रहे हैं, लेकिन उन्हें रिपोर्ट किसे करना होता है, उन्हें एक पर्टिकुलर पर्सन को रिपोर्ट करना होता है जो भी उनका बॉस होता है या जो एक you know senior level पर होता है। तो वहाँ पर वो हो जाता है स्पैन ऑफ कंट्रोल कि कितने लोग आपको रिपोर्ट कर रहे हैं या आपको you know एक तरीके से आप बोल सकते हैं आपको इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड कर रहे हो आपने जो भी वर्क किया है उसकी। So that is span of control. इसको वाइड स्पैन ऑफ कंट्रोल भी आप बोल सकते हैं। नैरो स्पैन ऑफ कंट्रोल क्या हो जाएगा दोस्तों? नैरो स्पैन ऑफ कंट्रोल का मतलब हो जाएगा बहुत ही कम लोग या दो या तीन चार लोग दोस्तों जो हैं किसी एक पर्टिकुलर मैनेजर को वहाँ पर रिपोर्ट करते हैं, तो वो हो जाता है नैरो स्पैन ऑफ कंट्रोल। तो इस तरह से आप समझ सकते हैं नैरो और वाइड स्पैन ऑफ कंट्रोल में क्या डिफरेंस आपको देखने को मिलता है। लेकिन ये दोनों ही दोस्तों पार्ट होते हैं स्पैन ऑफ कंट्रोल के कि एक पर्टिकुलर अथॉरिटेटिव पर्सन को कितने लोग वहां पर रिपोर्ट करते हैं, that is span of control अगर आप सिंपल टर्म्स में समझते हैं तो। अब बात करते हैं दोस्तों पैटर्न क्या होते हैं ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर के। तो दोस्तों दो तरीके के पैटर्न आपको देखने को मिलते हैं, टॉल या फिर सेंट्रलाइज स्ट्रक्चर, उसके अलावा फैट फ्लैट या फिर डिसेंट्रलाइज स्ट्रक्चर। अब ये टॉल और फ्लैट स्ट्रक्चर क्या होते हैं तो दोस्तों इनको भी हम एक बार समझ लेते हैं। टॉल और सेंट्रलाइज स्ट्रक्चर की दोस्तों अगर हम बात करें तो डिसीजन मेकिंग और पावर जो है दोस्तों वो कुछ लोगों के हाथ में होती है जो कि टॉप लेवल पर होते हैं। उसके अलावा दोस्तों हर व्यक्ति के पास कुछ ना कुछ पावर और अथॉरिटी होती है जो कि सिर्फ you know कुछ ही लोगों के पास में होती है। कई सारे दोस्तों यहाँ पर लेयर्स भी आपको डिपार्टमेंट में देखने को मिलते हैं। ये हो जाता है टॉल या फिर सेंट्रलाइज स्ट्रक्चर, ठीक है। इसी तरह दोस्तों अगर हम बात करें फ्लैट या फिर डिसेंट्रलाइज स्ट्रक्चर की, तो दोस्तों डिसेंट्रलाइज स्ट्रक्चर में क्या होता है, ये फ्लैट होता है नेचर में, इसलिए इसको फ्लैट भी बोला जाता है। तो यहाँ पर ऑर्गेनाइजेशनल पावर जो होता है दोस्तों वो फैला हुआ होता है थ्रू आउट द स्ट्रक्चर, यानी कि दोस्तों जितने भी लोग होते हैं उनमें सभी में कहीं ना कहीं पावर जो है वो उनको वहाँ पर उनके पास होता है या उन्हें पावर दी गई होती है। उसके अलावा दोस्तों यहाँ पर बहुत कम लेयर आपको देखने को मिलती हैं रिपोर्टिंग स्ट्रक्चर में, और मैनेजर जो है दोस्तों वो कहीं ना कहीं ब्रॉड स्पैन ऑफ कंट्रोल यहाँ पर रखते हैं। मैनेजर्स के पास जो स्पैन होता है, स्पैन ऑफ कंट्रोल, वो बहुत ज़्यादा होता है, यानी कि ऐसा नहीं होता कि यहाँ मैनेजर के लिए बस दो तीन लोग ही उन्हें रिपोर्ट करते हैं, यहाँ मैनेजर्स को बहुत ज़्यादा लोग रिपोर्ट करते हैं, क्योंकि जो पावर होता है या जो आप बोलें अथॉरिटी होती है वो बहुत ज़्यादा या फिर इक्वली डिवाइडेड होता है आ, कुछ लोगों में या जो भी लोग दोस्तों वहाँ पर काम कर रहे होते हैं उनके बीच में, तो ज़्यादातर लोग उन्हें ही रिपोर्ट करते हैं। तो ये हो जाता है दोस्तों आपका फ्लैट या फिर डिसेंट्रलाइज स्ट्रक्चर। अब यहाँ पर एडवांटेज और डिसएडवांटेज क्या है डिसेंट्रलाइज स्ट्रक्चर के। तो दोस्तों एडवांटेज की अगर हम बात करें तो कम्युनिकेशन पैटर्न जो है बहुत सिंप्लीफाई होता है और प्रॉब्लम जो है दोस्तों ईजिली एड्रेस हो जाती है। किसी भी तरीके की प्रॉब्लम हो किसी भी वर्कर को तो बहुत ईजिली प्रॉब्लम जो है वहाँ पर एड्रेस हो जाती है क्योंकि स्पैन ऑफ कंट्रोल बहुत ज़्यादा वाइड होता है। उसके अलावा एम्प्लॉयज़ के पास दोस्तों एटोनॉमी यहाँ पर देखने को आपको मिलता है, जॉब सेटिस्फेक्शन जो है वो ज़्यादा हो जाता है क्योंकि यहाँ पर जो टाइप ऑफ स्ट्रक्चर है वहाँ पर ज़्यादातर लोग डायरेक्टली कम्युनिकेट कर पाते हैं मैनेजर से। डिसएडवांटेज के तौर पर दोस्तों अगर हम देखें तो सुपरवाइजर जो है वो ज़्यादा you know time spend नहीं करते हैं जो भी वर्कर होते हैं उनके साथ में। उसके अलावा सुपरवाइज़र जो है दोस्तों एक्सपर्टीज़ हो सकता है उनके पास वो ना हो जो कि उन्हें चाहिए हो, जो कि रिक्वायर्ड होती हैं ऑपरेशन में या फिर दोस्तों अप्रोप्रिएट डिसीजन को लेने में। तो ये दोस्तों डिसएडवांटेजेस आपको देखने को मिल जाते हैं फ्लैट या फिर डिसेंट्रलाइज स्ट्रक्चर के अगर ये फॉलो किया जाता है किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में। अब दोस्तों बात करते हैं, आगे बढ़ते हैं एक और टॉपिक की ओर, that is job description. बहुत ही सिंपल सा टर्म है दोस्तों, आप सभी ने ऑलरेडी सुन रखा होगा, इनकेस नहीं सुना है तो आप इसे समझ सकते हैं जॉब डिस्क्रिप्शन क्या होता है। तो दोस्तों सबसे पहले समझते हैं जॉब डिस्क्रिप्शन के बारे में। तो दोस्तों एक रिटन स्टेटमेंट होता है जो कि पॉलिसी मैनुअल में आपको देखने को मिलता है, जो कि डिस्क्राइब करता है या इस बारे में बताता है कि दोस्तों क्या ड्यूटीज़ होती हैं, क्या फंक्शन होते हैं कई सारे जॉब्स के या various you know level of jobs के एक ऑर्गेनाइजेशन में। उसके अलावा दोस्तों आउटलाइन आउटलाइन ये करने का काम करता है, यानी कि शो करता है कि क्या स्कोप ऑफ अथॉरिटी है, अथॉरिटी के दोस्तों क्या स्कोप है, रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या रहने वाली है, अकाउंटेबिलिटी क्या रहने वाली है हर एक व्यक्ति की जो भी वहाँ पर ज्वाइन करता है ऑर्गेनाइजेशन को। तो ये सारी चीज़ें दोस्तों आप समझ पाते हैं जॉब डिस्क्रिप्शन से। एक बार फिर से सिंप्लीफाइड वे में दोस्तों समझ लेते हैं। जॉब डिस्क्रिप्शन एक स्टेटमेंट होता है जो कि आपको पॉलिसी मैनुअल में देखने को मिलता है, जिसका रोल जो होता है दोस्तों वो ये होता है कि ये डिफाइन करता है किसका क्या काम है अलग-अलग लेवल के ऊपर एक ऑर्गेनाइजेशन में। उसके अलावा दोस्तों स्कोप ऑफ अथॉरिटी की अगर हम बात करें तो आपके पास क्या पावर रहने वाली है, आप किस लेवल पर रहने वाले, किस लेवल पर आपको ज्वाइन करना है, या वो सारी चीज़ें आप देख पाते हैं यहाँ पर जॉब डिस्क्रिप्शन से। क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी आपके पास रहेंगी अगर आप ज्वाइन करते हैं या आप ऑलरेडी वर्क कर रहे हैं, किन चीज़ों के लिए आप अकाउंटेबल रहेंगे अगर आप काम कर रहे हैं ऑर्गेनाइजेशन में। तो ये सारी चीज़ें दोस्तों आपको जॉब डिस्क्रिप्शन में देखने को मिलती हैं। अब इसमें क्या-क्या होना चाहिए, तो दोस्तों जॉब डिस्क्रिप्शन में एक जनरल गाइडलाइन होनी चाहिए जिसके अंदर में दोस्तों सभी लोग फंक्शन करेंगे। उसके अलावा दोस्तों एक बेसिस होता है ये परफॉर्मेंस इवैल्यूएशन का कि दोस्तों जो भी लोग काम कर रहे हैं वो किस बेसिस पर कर रहे हैं, उनका परफॉर्मेंस किस तरीके से इवेल्युएट किया जाएगा या किन पैरामीटर्स पर उनका परफॉर्मेंस इवेल्युएट किया जाएगा। तो दोस्तों एक बेसिस के तौर पर भी ये काम करता है।
अब कहाँ पर क्या रोल होता है जॉब डिस्क्रिप्शन का, मतलब इसका रोल क्या होता है, कहाँ पर इसका यूज़ करना चाहिए, कैसे यूज़ करना चाहिए। तो दोस्तों रिक्रूटमेंट के लिए या फिर सिलेक्शन के लिए क्वालिफाइड पर्सनल के आप इसका यूज़ कर सकते हैं। आ, नए जो एम्प्लॉयज़ हैं दोस्तों उनकी जॉब्स के बारे में बताने के लिए या उन्हें you know educate करने के लिए आपका जॉब क्या रहने वाला है, आपका रोल क्या रहने वाला है, आप इसका यूज़ कर सकते हैं। जॉब प्लेसमेंट के लिए, ट्रांसफ़र या डिसमिसल के लिए भी दोस्तों जॉब डिस्क्रिप्शन का आप यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि ऑलरेडी वहाँ पर दोस्तों डिस्क्राइब्ड होता है कि अगर आप जॉब को छोड़ते हैं तो वहाँ पर आपके लिए क्या-क्या रूल्स और रेगुलेशन होते हैं, क्या गाइडलाइंस होते हैं जिन्हें आपको फॉलो करना होता है। एक हेल्प भी करता है दोस्तों आपको ये इवेल्युएट करने में परफॉर्मेंस को। अगर किसी का एम्प्लॉय, किसी एम्प्लॉय का दोस्तों आपको परफॉर्मेंस चेक करना हो over the period of time, तो दोस्तों आप यहाँ पर जॉब डिस्क्रिप्शन का हेल्प ले सकते हैं। उसके अलावा दोस्तों बजटरी प्रोसेस में, सॉरी बजटरी पर्पसेस में भी दोस्तों आप इसका यूज़ कर सकते हैं। डेटा डिपार्टमेंटल फंक्शन और रिलेशनशिप को दोस्तों आ, समझने में भी आप इसका you know help ले सकते हैं ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर में। उसके अलावा दोस्तों एक चैनल ऑफ कम्युनिकेशन की तरह ये काम करता है जो कि आपको हेल्पफुल होता है। इसके अलावा दोस्तों आ, जो भी नर्सिंग के फंक्शंस होते हैं अकॉर्डिंग टू जो भी स्किल की रिक्वायरमेंट होती है उसके दोस्तों क्लासिफिकेशन में भी आप इसका यूज़ कर सकते हैं, जो कि आपको हेल्प करता है कि क्या-क्या स्किल्स की रिक्वायरमेंट आपको है किसी को भी हायर करने के लिए, किसी को आ, किसी भी you know उसकी परफॉर्मेंस इवेल्युएट करने के लिए। इसके अलावा ट्रेनिंग नीड्स को दोस्तों ये आइडेंटिफाई करने का काम करता है और दोस्तों एक स्टाफिंग के लिए अच्छा बेसिस होता है। तो ये दोस्तों आपको यहाँ पर जॉब डिस्क्रिप्शन के बेनिफिट देखने को मिल जाते हैं। इन चीज़ों के लिए दोस्तों जॉब डिस्क्रिप्शन का यूज़ आमतौर पर किया जाता है। अब इसके अलावा दोस्तों जॉब डिस्क्रिप्शन का यूज़ और कहाँ पर होता है, तो दोस्तों रिक्रूटमेंट और सिलेक्शन में ये ऑलरेडी हम बात कर चुके हैं। अब कुछ Question दोस्तों जो टॉपिक आज हमने पढ़ा है, because already हमने टॉपिक को समझ लिया, थोड़ा लंबा भी हो गया है, तो क्या-क्या दोस्तों यहाँ पर आपको Question देखने को मिलते हैं। सो Question नंबर वन में दोस्तों अगर हम बात करें तो which of the following is not the principle of organisation. तो इनमें से कौन सा दोस्तों ऑर्गेनाइजेशन का एक प्रिंसिपल नहीं होता है। ऑप्शन दोस्तों hierarchy, delegation, span of control या फिर परवेसिवनेस। तो दोस्तों इसका सही आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों सेकंड Question है purpose of recruitment is to. अब रिक्रूटमेंट का पर्पस दोस्तों क्या होता है? Provide a pool of potentially qualified candidates for job, interview and promote the candidate, do staff promotion and training, minimise labour turnover in the organisation. तो ये दोस्तों चार ऑप्शन है, इसमें से आपको दोस्तों एक सही ऑप्शन को पिक करना है। सही ऑप्शन दोस्तों अगेन क्योंकि ज़्यादा Question नहीं है तो दोस्तों आप हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताएं कि इसका दोस्तों सही आंसर क्या होना चाहिए। इसके अलावा दोस्तों all of the following are conflict resolution strategies except, इनमें से कौन सा दोस्तों जो है वो कॉन्फ्लिक्ट रेजोल्यूशन स्ट्रेटजीज में से एक नहीं है। ऑप्शन है दोस्तों कोलैबोरेटिंग, रेजिस्टेंस, स्मूथिंग या फिर अवॉइडिंग। तो दोस्तों these are the three question that I have made for you. I hope दोस्तों आप लोग इन सभी का आंसर अच्छे से प्रिपेयर करते हैं और आप हमें कमेंट बॉक्स में दोस्तों कमेंट करके बता सकते हैं। तो दोस्तों ये था आज का हमारा वीडियो जिसमें हमने बात की Nursing Administration के बारे में, नर्सिंग Nursing Administration और Management में दोस्तों ऑर्गेनाइजेशन ऑर्गेनाइजिंग के बारे में। I hope दोस्तों वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा होगा, समझ में आए होंगे टॉपिक्स। अगर दोस्तों ऐसी और भी वीडियोस आप आगे भी देखना चाहते हैं, क्योंकि हमारे एक पूरा सीरीज रहने वाला है जिसमें हम दोस्तों Nursing Administration और Management के बारे में बात करेंगे, तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। और दोस्तों हमारा और भी अदर एक पूल है फैकल्टी मेंबर्स का जो आपके लिए और भी स्पेसिफिक टॉपिक की जानकारी लेकर आते रहेंगे। Then do subscribe to the channel दोस्तों अगर ऐसी और भी वीडियोस आप देखना चाहते हैं। वीडियो में आप सभी दोस्तों लास्ट तक जुड़े रहे, उसके लिए आप सभी का धन्यवाद।